Hello दोस्तों, आज बात करूंगा Rocky Aur Rani के रिव्यू के बारे में। मूवी अभी अभी देख करके आ रहा हूं और जो मूवी है आप देखेंगे तो सबसे पहले कलरफुल मूवी है ये, और उसके साथ साथ ही फैमिली ड्रामा मूवी है और आपको एक लव स्टोरी एंगल भी देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो मूवी है आपको जो Dharmendra जी हैं वो आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। जो मूवी का जो प्लस पॉइंट है वो ये है। और जया बच्चन है, उनका भी काफ़ी अच्छा रोल एज अ विलन आप थोड़ा सा देखेंगे हल्का सा, बट जो उनका करेक्टर है वो भी काफ़ी अच्छा है। उनकी भी एक्टिंग आपको देखने में अच्छी लगेगी। जिस तरह से उन्होंने जिस वक्त पे भी वो फ्रेम में रहे हैं वो अपनी मतलब छाप छोड़ रहे हैं, या फिर जो मतलब उनको रोल दिया गया या डायलॉग दिया गया या जितना उनको उस सीन में कहने को कहा गया वो उस वो उन पे पूरी तरह से आपको दिख जाएगा कि सूट हो रहा है, यानी कि जो उस वक्त वो निभा रहे हैं वो बिल्कुल फील करके निभा रहे हैं। और बात करें जो लीड रोल है Alia Bhatt और ranveer singh, उनका भी जो करेक्टर है या फिर जिस तरह से स्पेशली जो ranveer singh का है उनका जो करेक्टर है उनसे भी आप कनेक्ट हो पाएंगे। और मूवी अगर पूरी मूवी की बात करूं तो थोड़ा सा जो मुझे लगा वो थोड़ा सा लेंदी मूवी लगी, काफ़ी तीन घंटे दो घंटे पचास मिनट या शायद अड़तालीस मिनट की मूवी है। तो थोड़ा बीच में कभी कहीं कहीं आपको थोड़ा सा बोर करती है और कभी-कभी ऐसा भी लगता है कि शायद ये सीन ना होता या फिर ये चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं थी, तो कभी-कभी ऐसा भी लगता है। लेकिन मूवी जो थी फैमिली ड्रामा और फैमिली ड्रामा कह रहा हूँ, और साथ ही साथ कलरफुल मूवी थी क्योंकि धर्मा धर्मा प्रोडक्शन का था। ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी या शायद साल है ऐसा कुछ था जो karna Johar का, तो उसके उस वो भी सेलिब्रेशन था इसमें। और सबसे अच्छा सीन क्लाइमेक्स से थोड़ा पहले आ, शायद दुर्गा पूजा जो होता है, अगर आप लोग जानते हो नवरात्र में आ, लगता है, दिल्ली में भी लगता है, तो जो पूजा होती है उसमें आ, शायद नवरात्र के आखिरी दिनों में आ, पंडाल वगैरह लगता है आ, माता रानी का, तो उससे रिलेटेड ही एक आ, सीन है और वहाँ पे डांस आ, होता है, तो वो उससे आप कनेक्ट करने वाले हैं और डिवोशनल भक्ति आप फील करने वाले हैं जो जो उस गाने में दिखाया गया है। और साथ ही साथ जो कथक किया गया है उससे भी आप कनेक्ट होने होने वाले हैं। और ranveer singh ने कथक किया है और साथ ही साथ जो लड़की है यानी कि जो Alia Bhatt का करेक्टर है, फीमेल करेक्टर है लीड रोल, उनके जो पिताजी हैं तो वो कथक करते हैं, इस वजह से उन्होंने एक सीन रखा था कथक का, वो भी बहुत आपको अच्छा लगने वाला है मूवी में। बस जो मूवी है वो लेंथी लगी, यानी कि थोड़ी बड़ी लगी और कम हो सकता था। और बाकी जो मूवी है अगर आप देखने जाते हैं तो मुझे लगता है कि आप अगर एज अ कपल या फिर अगर आप अपने वाइफ के साथ जाते हैं तो आपको ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि थोड़ा सा रोमांटिक फैमिली ड्रामा है, इस वजह से मैं कह रहा हूँ। और फैमिली के साथ भी जा कर के आप देख सकते हैं, क्योंकि जो Dharmendra का करेक्टर है, Dharmendra जी का, और साथ ही साथ जो उनका एक एंगल अलग से ही दिखाया गया है, तो वो भी आपको पसंद आने वाला है मूवी में। बाकी ओवरऑल मूवी की बात करूं तो आप जा जाके देख सकते हैं, वन टाइम वॉच है। कहीं कहीं पर आपको थोड़ा सा डिस्कनेक्ट करती है और थोड़ा सा लंबी है, लेंदी मूवी है, ये भी थोड़ा सा इसका माइनस पॉइंट रहता है मेरे एंड पर, जो मुझे लगता है। नज़रिया सबका अलग अलग हो सकता है। आप जाकर के मूवी देखिए, उसके बाद अपना रिव्यू आकर के comment करके इस वीडियो के नीचे जरूर बताना। इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में अगली मूवी रिव्यू के बारे में या फिर सॉन्ग रिव्यू के बारे में या फिर कोई वीडियो आता है तो उसके रिव्यू के बारे में। नमस्कार।